नवस्कार आप देखनें इंडिया वोईस मैं हूँ आपके साथ जो इस इंपरोटिंग के शुरुआत करेंगे वारानसी के क्यान वापी परिसर में बने व्यास जी के तहखाने में देररात को कमिशनरी पूजा किया है पिस साल बाद यहां पूजा हुई है कली कोट का ओडर आया था दालत के फैसले के कुछी घंटों के बाद सारे इंतितामात कर लिए गए विश्वनाथ मंदिर के मुख्य पुजारी ओम प्रकाश मिश्वा और अरिध्या में रामलला के प्रांट दिस्ठा का शुब मोहुर्त निकालने वाले गनेश्वर द्रवड ने पूजा कराई है मंदल आयुक्त कौशन राज शर्मा काशी विश्वनाथ मंदिर ट्रस्ट के पदेन ध्यक्ष भी है इसलिए पूजा पर बैठे रहे और इस दोरान वारांट सी के जिलाधिकारी एस राज निंगम ने घ्यान वापी से निकलते समय कहा कि कोड की ओर्डर का पालन किया गया है वहीं पुलिस कमिशनर अशोक मुथा जैन ने स्पस्ट रूप से बताया कि कानून व्यवस्था के पालन की पूरी तयारी हो गई है काशिव विश्वनाथ मंदिर में स्थित नंदी में नंदी के सामने वैरिकेटिंग का हिस्सा हटाया गया हिस्सा रात के समय से ही सुरक्षा व्यवस्था कड़ी हो गई थी पूरा परिसर चावनी में तब्दील हो गया है की ते इस अधिय होको गएसा कि वहां था है हम रॉम हो गया जैसे ही बाबा का दर्सं किये और को लगता है कि जो मानी कल कभा फैसला जो मानी डाकर एकेविश्वेस जी ने दिया था जो है यह जए फैसला वहां फैसला हमको अभूत पूर लगा उन्हों में आदेशित किया था विशनाद मंदिर टतकाल जो है इसको जो जो ब्याजी का तहकाना उसको खोले और जंता के लिए उसको मुहया करे हम लोग बाबा का दर्संग करने गए दर्संग करने के बाद अधी जो है जैसे ब्याजी के तहकानी को मुड़े लेकिन अधी कि दर्संग करते हैं कि यथी रहती है कि आधी विशेषवर्णात का दर्शन हो उनके नीचे जो अभी कल का आदेश 미्ण्यण जिला जट्य किया उससे हमें बहुत ही ज्यादा िए प्रसनता मिली हम बहुत जաղ Πावध में उस चीजह से और उसकी कोई शीमा ने उस प्रसनता कि आ का मरे देव हमारे आराधि उनके दर्शीन पूजन का हमें अधिकार मिल रहा है हम सभी को और हम चाहेंगे कि जल से जल सभी के लिए आम जन के लिए भी वो दर्सन पूजा के लिए खुल जा है और हम सभी उसका अनंद लें और उस अध्यात्मिक छड़ को जो है महसूस करें तो 31 साल बाद रात को यहां पूजा आरचना की गई और कोड के फैसले के बाद यहां के लोगों में काफी खुशी का महौल देखने को मिल रहा है और वारार्जी के अनवापी मामले में कोड का फैसला आया और अदालत के फैसले के कुछ ही घंटों के बाद प्रशासन की ओड से सारे विवस्था किये गए और रात को मंदिल में पूजा आरचना की गई और इस दौरान लोगों में खुशी का माहौल देखने को मिल रहा है साथ ही लोग भावक भी नजर आ रहे हैं अलाकि प्रशासनी कमला लगातार इसको लेकर तैयारी कर रहा है और सुरक्षा को ल और ग्यान वापी के व्यास जी तहखाने में पूजा करने का जो है कोट की ओर से फैसला आया और जिसके बाद पुलिस प्रशासनी की मौजूड़की में पूजा आरचना की गई और इसी ख़बर प्रशार जानकारी के साथ मौमाद आसिफ हमारे साथ चुर गये हैं आसिफ एकतिस साल बाद जो है इस जगह पर पूजा आरचना हुई है क्या जानकारी है अपने पूजा है कि बिशुनाथ मंदित के पुजारियों से जो है बेरिकेटिन की देश्था की जाया है और तैखाने में जानकारी पर्शत की तैखाने में पूजा पाट की इजाज़त पूजा ने दिया है और बता दें कि 17 जनौरी को ग्याज जी के तैखाने को जिले परशासनी कोड के आधेश से अपने नियंतरर में ले लिया था और इसाई सर्वे करवाई के दवरान तैखाने की साफ सपाई हुई थी अब जो है जो कोड का फैसला आया है कि जो ग्याज जी के जो नाती है उनको पूजा पाथ करने की अनुमत दी जाती है इस फैसले के बाद जो है जो हुंदू पच्छे उसमें खुशी की लाग दोड़ गई है अला कि यह लड़ाई काफी दिनों से चल रही थी कोड़ में और सानुनी दाओं पेज के चलते तैखाने में पूजा नहीं हो पा रही थी लेकिन इस फैसले के फैसले से जो हिंदू पच्छे काफी रहत मिली है और पुशी की लाहर भी दोड़ गई है अगर बात करें ग्य और जो संदिक्द लोग दिख रहे हैं उनकी पूरी से पूरी तरह से चेकिंग भी कर रहे हैं तैखाने में पूजा पाट भी बिदी विधान से संपन कराई गये और बियम हिसराज लिंगम ने भी बताया कि पूजा को लेका जो है सभी तैयारी कर ली जाई कोई बिद्र न इसका भी ब्यापा की इंतिजाम किया गया है और वह दूसरी तरह प्रेश सरकार के डिपी सियम ने भी एक्स पर लिखा कि जिस तरह से जो पूर्ट का फैसला आया है वह सराहनी है हम सभी को मानना चाहिए फिलहाल ग्यानवाती को लेकर जो अहम फैसला है उसकी उस पर पू कि पुषी की लाहर भी दोड़ गई है जी बहुत बहुत शुक्रिया आपका तमाम जानकारी के लिए और आज कोट में पेश किया जाएगा आपको बता दे कि इडी ने जो है उन्हें हिरासत में ले लिया है और अब जो है आज उनकी पेशी की जाएगी ग्यारा बचे कोट में एडी उनको पेश करेगी तो बता दे मुख्यमंत्री के पाच से उन्होंने इस्तिफा दे दिया है और अब जो है एडी की घुराफद में है और इसी ख़वर पर जादा चानकारी के साथ अच्छे कुमार पांडी रांची से मारे साथ चुर गया है अच्छे क्या जानकारी है सुबह 11 बचे एडी जो है उनको कोट में लेकर जा रही है जी बिल्कुल कल एडी जो है अपने सब्धानिक प्रदों का गरिमा रखते हुए इस्तिफा के बाद वो इसमन सौरे को गिरिप्तार करके लेकर चला गया है अब आज कल रात वो उनको कोट कैम्प में ही रखा गया है पूश्ताच भी की गई होगी आज उनको हाई कोट में के पेसी है मत्तब वो घृमन सौरे ने जब गिरिप्तार हुए गिरिप्तार के बाद वो आपने चिनोंती लीडी की करवाई को लेकरके और इसकर इसे लेकर प्रकास होगा क्योंकि कल राजपाल आपको हम यह भी दा दें कि कल राजपाल इस्टिपे के बाद से वह धिमन सोरेन यानि सतरूर प्रकार की और से सपत के लिए भी प्रस्टा भेजा गया था लेकिन हलाकि राजपाल ने उन्हें अभी समय देने से थोड़ा सा इंकार किया ह उनको वक्त चाहिए था तो कि यह देखें आपको यह पहले इंसाइड इस्टोरी जाना पड़े कि पहली बार सोरेन परिबाद से सफता बाहर निकल गई है अब इसी सडमे में है इस ले करके तो इस प्रकासी चीजें देख सकते हैं कि पहले जार्खंड जो है हमेंसा भष् हमार से जुड़ गए हैं बीजेपी विधायक हैं अमिजी बहुत-बहुत स्वागत है इंडिया वॉइफ में आपका अमिजी खबर तो आप तक पहुच गई होगी जो चाहा आपको मिल गया मुख्यमंत्री ने स्तीफा दे दिया नहीं है हमारी चाहत और किसी और के चाहत नहीं है समयदानिक चीजह धो में अगर मुक्रिमंत्री यह कोई लगता है तो निष ł पहले भी लगा हम लोगों ने सबूत के साथ लगाए और विपक्ची पाटी होने के नाते ये कर्टब बनता है कि जहां पर प्रश्चार हो रहा उन चीजों को उजा करकर तो फिर विपक्ची पाटी कि इसकाम का इसलिए मुझे ऐसा लगता है कि जो हुआ है नियम के नियम सं किया है अभी देखी आगे क्या होता है अभी सीम साब मिलने भी गया है तो यह राज भावन को निवने लेना है कि विदायक दल के निता कौन होंगे और कब सपत्रान होगा यदी हुआ तो मतलब मैं समझा नहीं आपकी बात मतलब अभी लंबा है तन्गर्स अभी इतनी जल इंच्छा में बहुमत आएगा तो उसके बाद ही आजएगा कुछ निर्गा है इस पूरे क्योंकि खबर ही आ रही है आप लोग चारे और राश्पती शासन लगा दिया जारा दिया निश्चित तोर पर हम लोगों का यह मानना है कि जिस प्रकार से उनके पार्टी के अंद चुना गया है तो आपको यह अभी भी संशे है कि पार्टी ने विधायक दल का नेता चुनना अलग है और मेजॉरिटी जब तक नहीं दरताया जाएगा और जब तक मेजॉरिटी के लिए पूरे विधायकों को परेड नहीं करा जाएगा तब तक हम यह नहीं मानके है कि कि उनको पूरे मज्योरिटी का जाएग है और वो सरकार बनाने के स्थिती में तो आपको यह संशे है कि क्या सीता सूरेन या फिर बसंसूरेन बगावत करने नहीं देखिए जिस प्रकार जेंगा उन लोगों को खाली पेपर में साइन करा एग गया है और जिसक्रकार किस करवट बदलेगा कौन किस करवट बैठेगा यह कहना मुश्केल है अमिजी विधायक जी आपका बीजेपी का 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 बीजेपी के सामने लेकिन अगर राजेपाल के और आप बहुमत का एक जिक्र कर रहे हैं वो बहुमत का आकड़ा दिखा कर अगर समयधानिक नजरिये से क्योंकि अगर चंपाई सुरें को मुख्य मंत्री की ताजपोशी मिल जाती है तो फिर इसे आप किस नजरिये से देखते हैं क्या बीजेपी अपनी तरफ से कोई प्रियास करेगी बीजेपी समयधानिक तरीके से चलना पशंद करती है और समयधान यह कहता है कि मेजॉरिटी जिसके पास होगा सरकार उसकी बनेगी ना खरीद के ना फिरोग के ना डर से ना धमका के यह जो जेमें की सरकार है कुछ भी कभ तो जब तक राजभवन में अपने मजोरिटी को दर्साय नहीं जाएगा जी यानि गिरफ्तारी लग बगता है उचुकी है नहीं एडी की गिरफ्तारी में अभी अब हैसी गोश्चना नहीं हुई है नहीं हिरासक पर खुद कह रही है अधिक अधिक नहीं वह क्या कह रही ह तो इसमें मौका मिलेगा मौका मिलने का मतलब है मैजॉरिटी हमारे हाथ में होगी और जब मेजॉरिटी हमारे हाथ में होगी निश्चित और पर कोई भी सरकार बनाने के लिए कि नंबर गेम में तो आप बहुत पीछे हैं जारकंड में नंबर गेम तो जब तक वो लोग अपना थाबित नहीं करेंगे बहुत मुझकिल कि किसके पास पूंबर है किसके पास संक्षाव ज्यादा है में जितने राजियों में चुनाव आए उसका नतीजा आई रहा है और मोधी के लिडर्शिप में हम लोग चुनाव लड एंगें तो मोधी है तो मुंगी संवेदानिक राइसिस है बिहार में कोई सम्वेदानिक क्राइसिस नहीं महराश्ट में भी था महराश्ट में भी था वो सब आप तो खेर एंपी में यह हुआ था तो बकाइदा उन्होंने रिजाइन करके चुनाव लड़के फिर से मेजॉर्टी साबित किया तो वह सिचुएशन अलग और जारकंड का सिचुएशन अलग है आपको हैरानी नहीं होत जो सरकार और जो वैक्ति ब्रस्टचार करेगा वो ब्रस्टचार यह वो चाहिए किसकी भी दल्काओ ठीक बहुत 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 शुक्रिया वही हमन सोरेन की गरफतारी को लेकर कॉंगरिस के विधाय अकमबा प्रसादनी भी इंडिया वोईस से खास बात शीत कि इस दोरान क्या कुछ कहा हमार प्रसादनी आई आई आपको सुनाते हैं और अपना मुख मंतर हमन सोरेन अपना इस्तिपा राजपाल को शौपा है तुकि ये चीजे दिन भर में अठकले लगाए जा रहे थी कि गिर्पदार होंगे या नहीं होंगे क्या होगा इस्तिपा देंगे या नहीं देंगे ये सारी चीजे इडी के काड़वाई पर नेवर था इसलिके दीन भर के सलसय का बना हुआ था सस्थेंस बना हुआ से कि धारकण के राजीनिस्तिप में सस्थेंस था अब ये सस्थेंस लगबख लगबख पसकीर साफ हो चुकी है और चितल तक जो था कल आज सुबह तक भी कलपना स्वरेन की बाते सामने आई थी तो नहीं चेहरे के रूप में उनको प्रजेंट किया गया जाएगा लेकिन साम देर साम तक में जो गहमा गहमी रही पुलीस पी जो दवीच रही एली की जो दवीच रही वैसे हुए क्लपना और इनको नहीं चेहरे के तौर में वो पीश किया गया है अब धारा 144 जो लागू की गई थी वह आज अभी भी उस पर ही इंप्लीमेंट किया जा रहा है क्योंकि वहां पर सुरक्षा विवस्था की चिंता एडी को पहले ही थी जी बिलकुल आज कल ही ने सब्सक्राइब न लेकिन अगले आदेश तक के लिए 144 पूरी लागू है पुरे रांची सहर में विविन जोगों पे तो यह चीजों इसे इंकार नहीं क्या जा सकता है कि यह की भी यह संकेत है अचिकी सरकारों को मालूम है प्रशाशन को मालूम है कि किसी विवारती किसी विचीजी को स्टे दोहर करता है उस बहमत को कि विवो समय देंगे राजपाल को दिना उनका अधिकार है कि समय देंगे वह उन पर रहे है लेकिन इस इस्तिफाह की वह मिलने के बात वो तो ओपर के दिया हो चुका है अब यह देखना पड़े कि राजयपाल इस तरीके से रहे कब कि इस तरीके से वो लेते हैं चुकि वह सरकार का मामला है किसी परकार के चुके नहीं हो शुरक्षालान ओर का भी मामला बनता है ऐसे में चीजों को सपत गरहन करना या पि नहीं मुख्यमंत्री के चेहरे को तपत करना राजभावन यह संभव इतना नहीं है इस लेकर के राजपाल ने भी अब वह समय उनके लिए मांगा है लेकिन खबर यह आ रही है कि इडी सिर्फ इस बात का इंतजार कर रही है कि मुख्यमंत्री इस्तीफा देकर बाहर निकलें राजभावन से तब जाकर उनकी गिरफ्तारी की जाए और दूसरी तरफ वो अभी राजभावन में ही मौजूद है यानि कि राजभावन में एडी गिरफ्तार नहीं करना चारी उनको यहां पर राजभावन की भूमिका एहम हो जाती है और उसके बाद ही आगे की परकिलिया तैक ही जाएगी अजे मेरी आवाद आरी आपको यहां पर राजभावन की भूमिका एहम हो जाती है और बीजेपी दावा करें कि राश्पती शासन लगा दिया जाए अजे समिधानिक संकट है और पहले राजभावन यह बात कह चुके हैं कि भाई कानून से बड़ा कोई नहीं है और कानू बने उनका आपना लेकिन राजपाल उस तने जर्टिश नहीं देते हैं राजपाल वो जो सेवैदानिक है ग्रितारी आज उसी लगभग लगभग जो है उताय है माली जा रही है अब इससे पर एक अधिकारी पूष्टी होना बाती है चुकि अज ही बड़ी घटना रही कि अंदर यम आवाज के अंदर जो है इली के पूश्ता चले थी वैसे में आज राजीते ग्रिव सची भी बदले गया है और यह ग्रिव सचीव का फिरभार मुख सचीव को दिया गया है तो ऐसे में चीजों तमाम चीजें को दिख रहे हैं सामने स्वाइंग मंद्री अब कुछ ही समय का ये फैसला बचा हुआ है कि अब ये अधिकारी कुछ्छी कब तक होती है अधिकारी को लेकर नगर विकास विभाग की क्या भूमिका है और आगे क्या लक्षे है इसको लेकर इंडिया वॉइस ने प्रमुक्स अम्रित अभिजवाद से खास बात चीक की सुने उन्हें ने क्या कुछ कहा है अधिया में राम मंदिर निर्माण की कवायद से लेकर अब तक अधिया को अंतराष्टी इस्तर पर डवलप करने की जो कवायद है वो तेजी के साथ चल लई है और इसमें नगर विकास विभाग जो है वो अपनी एक एहम भूमिका निभा रहा है हमाई साथ बात करने के लिए नगर विकास विभाग के प्रमुक सची अमर्थ अभिजाजी हैं सर आयोधिया को लेकर बात की जाए च्योंकि उसको अंतराष्टी इसतर पर डवलप करने की बात की तो ऐसे में नगर विकास विभाग की भूमिका काफी अधिक बढ़ जाती ह तो क्या कुछ प्रमुक्षीजे वहां पर की जाए। हम लोग टोटल कर रहे हैं और जो सड़के जो बिशाए जा रहे हैं वो हम लोग ये कोशिश कर रहे हैं कि जो अंडर डेवलपेर रियास्ते वहां के वहां पर भी उसका पूरा प्रवंध हो जाए। के दोरान कि एक बहुती विशिस्ट प्रकार की शेली के अंतरगत हम लोगों ने इस वक्षिता को हां इंचोर किया था जिसमें मैन पावर का डिप्लॉमेंट हम लोगों इस तरह से किया कि वार्ड में भी डिविजिजिन करके उसको ऑफिशिल्स के अंतरगत लिया गया तो ल जाना जाता है उसके पैरलल में अध्या खड़ा होके आए और सफाई के मामले में रांक हासिल करें सीवर ट्रीटमेंट को लेकर भी क्या हो प्लांट लगाए जाएंगे या उसकी भी क्या आगए सब्सक्राइब का इस तीपी में हमारे यह कोशिश्चिस है कि वह सोलर ऑप जाएगा अगर हम लोग सोलर से यूज़ करेंगे तो एक तो बिजली की खपत में जो वैभार आता है कॉपरेशन पे वह भी कम होगा और साथ-साथ एक भविश्च की रणनीतिक अंतरगर जो है सोलर पावर को बढ़ावा देते वह इस कारिको किया जाना है चुकि बढ़ी कि नॉर्मली एक बार या दो बार की सफाई होती है वहां पर लोग तीन मारे इंचोर कर रहे हैं और जो संख्या वहां पर दिया है वो क्योंकि बाहर के बहुत लोग है क्योंकि जो फॉमलेशन है उसके हिसाब से अगर आधिया को देंगे तो उतनी ज्यादा वहां की अभी दिनों में अधिया के अंदर और विकास को लेकर नगर विकास विभाग जो है वो अपनी इहम भूमकान इभारा है हर इस तर पर चाहिए वो कुड़ा प्रबंधन को लेकर हो सीवर टीटमेंट को लेकर हो या फिर अम्रत के जरीए जो नए सुद्ध पैजल कनेक्शन देने केमरमेन राहूल के साथ मैं प्रियम पार्टक इडिया वॉइस लखना हूँ और फिलाल के लिए बुलिटिन बस इतना ही खबरों के लिए बने रहें इंडिया वॉइस के साथ